फ्रेंड्स, क्लास सिक्स के चैप्टर नंबर थ्री में, Geography के चैप्टर नंबर थ्री में आपका स्वागत है। Geography के चैप्टर नंबर थ्री का नाम है मोशंस ऑफ द अर्थ। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट लाइन हैं जिनसे आपको इस चैप्टर को समझना है कि अर्थ के दो तरह के मोशन होते हैं। अर्थ अपने एक्सेस पे भी घूमती है और सूर्य का भी चक्कर लगाती है। तो इन दो मोशन के नाम है रोटेशन और रेवोल्यूशन। दूसरी बात हम जानते हैं, हमने सोलार सिस्टम में पढ़ा है कि अर्थ को लाइट जो होता है वो सन से मिलता है। और अर्थ के ये दो तरह के मोशंस के जो नाम है वो आपको पता ही है, वो है रोटेशन और रेवोल्यूशन। तो अर्थ के स्फेरिकल शेप के कारण, due to the spherical shape of earth, केवल इसका हाफ पार्ट को ही लाइट मिलता है सन से एक टाइम पे। और जब अर्थ घूम करके सन के तरफ आती है, जैसे इस, इस इमेज में आप देख सकते हैं कि जो भाग अर्थ का सन के सामने है उसे वहाँ पर दिन है और जो सन के सामने नहीं है वहाँ पर रात है। और ये जो सेकेंड पिक्चर है इसमें आप देख सकते हैं कि अर्थ जो है वो अपनी एक्सेस पर झुकी हुई है और अर्थ में इमेजनरी तीन लाइनें हैं, बीच में एक लाइन है जिसको इक्वेटर कहा जाता है, उसके ऊपर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और उस सबसे नीचे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन है। ऊपर का पार्ट नॉर्थ पोल बता रहा है और नीचे का पार्ट जो हो रहा है वो साउथ पोल से हम डिनोट कर रहे हैं। तो इस इमेज को आपको ध्यान रखना है। तो हम पढ़ रहे हैं कि अर्थ को जो लाइट मिलता है वो सन से मिलता है। फिर रोटेशन जब अर्थ करती है तो वो अपनी एक्सेस पे करती है और जो सेकंड मोशन है अर्थ का वो सन के आसपास होता है जिसको रेवोल्यूशन कहते हैं। और सन का एक चक्कर लगाने में अर्थ को three three hundred sixty five and six three hundred sixty five days और सिक्स आवर लगते हैं, जिसको वन बाय फोर डेज़ कहा कहा जाता है। तो जनरली एक ईयर में थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज़ होते हैं और जो छः घंटे बच जाते हैं उनको यदि हम प्लस करें तो फोर्थ ईयर में वो छः छः घंटे मिलकर के ट्वेंटी फोर आवर हो जाएंगे। और इसलिए हर चौथे साल में जो फेब्रवरी होती है, February is of twenty nine days instead of twenty eight days. जैसे इस साल आप देख सकते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी है तो इसमें फेब्रवरी जो थी वो ट्वेंटी एट डेज़ की नहीं थी, ट्वेंटी नाइन डेज़ की थी। तो ऐसे ईयर को हम लीप ईयर कहते हैं, क्योंकि अर्थ का जो one point one by four वाला पार्ट है, मतलब जो छः आवर हैं, वो हर साल आप प्लस करिए तो फोर ईयर तक यदि आप प्लस करेंगे तो वो वन डे बन जाता है।
फिर अर्थ जो होती है वो सन के आसपास सर्कल वाले पाथ में चक्कर नहीं लगाती, इस तरह के पाथ में चक्कर लगाती है जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है। और ये जो ऑर्बिट कहलाता है ये एलिप्टिकल ऑर्बिट कहलाता है। तो अर्थ की दो सिचुएशन बनती है, एक समर सॉल्स्टाइस और एक विंटर सॉल्स्टाइस। 21 जून से आगे जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर होता है वो सन की ओर झुक जाता है तो समर सॉल्स्टाइस होता है, और विंटर सॉल्स्टाइस 22 दिसंबर के बाद साउथ पोल जो होता है वो सन की तरफ टिल्ट हो जाता है, तो इसके कारण विंटर सॉल्स्टाइस होता है। और इनके बीच में दो डेट ऐसी पड़ती हैं जिसमें अर्थ जो होती है वो बिल्कुल सीधी होती है, वो होते हैं 21 मार्च और सितंबर 23। तो इस समय में अर्थ का कोई भी जो पोल होता है वो सन के तरफ नहीं झुका होता, इसलिए डे और नाइट इन दो तारीखों को बराबर होते हैं, इसलिए इनको इक्विनॉक्स कहते हैं। इक्विनॉक्स का मतलब होता है, यदि आपसे पूछा जाए कि कौन सी डेट पे इक्विनॉक्स होता है, तो 21 मार्च और 23 सितंबर को होता है। और अर्थ के इसी इंक्लिनेशन या झुकाव के कारण सीज़न हमारे यहाँ पर होते हैं। जैसे आपने देखा होगा गर्मी में जो सन होता है वो एकदम तेज़ हमें लगता है, जबकि विंटर में वो हमें एकदम तेज़ नहीं लगता। इसका कारण ये होता है कि जो पार्ट अर्थ का सन की तरफ झुका होता है उस तरफ ज़्यादा गर्मी पड़ती है और जो पार्ट दूर रहता है वहाँ पर ठंडी पड़ती है। नोटबुक में क्या-क्या क्वेश्चन है वो हम देखेंगे। सबसे पहला है what is the angle of inclination of earth axis with its orbital plane. Orbital plane के साथ जो अर्थ का इंक्लिनेशन है वो कितना है, वो है sixty six and half degree. Second question है, तो इन क्वेश्चंस को आप अपनी कॉपी में लिखेंगे और ये वाला जो पिक्चर है ये आपको आपकी कॉपी में बनाना है। ये विंटर और समर सॉल्स्टाइस को बताता है, जिसको आप अगले वीडियो में और अच्छे से समझ सकते हैं। फिर हम सेकंड क्वेश्चन है डिफाइन रोटेशन एंड रेवोल्यूशन। तो रोटेशन जो होता है वो मूवमेंट ऑफ अर्थ है उसकी एक्सेस पर, ये आप यहाँ से लिख सकते हैं। सामने हमने लिखा है rotation is the movement of earth on its axis, ठीक। तो यहाँ पर ये पूरा नहीं आया है, लेकिन आप लिख सकते हैं rotation is the movement of earth on its axis. और रेवोल्यूशन क्या है? Revolution is the movement of the earth around the sun in a fixed path.
रेवोल्यूशन में क्या होता है, अर्थ जो होती है वो सन के आसपास एक फिक्स पाथ में घूमती है। सी वाला क्वेश्चन है, लीप ईयर क्या है? जिस ईयर में 366 डेज होते हैं, the year with 366 days is called a leap year. जैसे इस साल 2020 एक लीप ईयर है। फिर आपको डिफ्रेंशिएट करना है between summer solstice and winter solstice. तो दोनों पोजीशन आपको अच्छे से पता होना चाहिए। समर सॉल्स्टाइस एक तरफ लिख लें, एक तरफ विंटर सॉल्स्टाइस लिख लें। समर सॉल्स्टाइस जो होता है वो 21 जून को होता है, लॉन्गेस्ट डे होती है, शॉर्टेस्ट नाइट होती है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। समर सीजन होता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, ये अपन को लिखना है। फिर और उसका अपोजिट होगा विंटर सीजन सदर्न हेमिस्फीयर में, यहाँ लिख सकते हैं हम। यहाँ लिखा है summer season in northern hemisphere, फिर हम ये भी लिख सकते हैं winter season in southern hemisphere. Winter solstice जो होता है वो 22 दिसंबर को होता है, ये लिखा हुआ देख लीजिए आप, समर और विंटर मैंने इकट्ठे दे दिए हैं यहाँ पर। तो चार पॉइंट समर सॉल्स्टाइस के हैं, चार पॉइंट विंटर सॉल्स्टाइस के हैं। आप चाहें तो ऊपर नीचे लिख सकते हैं, आप चाहें तो दोनों को आजू बाजू में लिख सकते हैं, जैसे आपको लिखना हो। और इसका पिक्चर वही वाला आपको बनाना है जो मैंने पहले आपको बताया। इक्विनॉक्स क्या होता है? तो जिनमें डे और नाइट इक्वल होते हैं वो इक्विनॉक्स कहलाते हैं। ये दो डेट हैं जिनमें डे और नाइट इक्वल होते हैं, 21 मार्च और 23 सितंबर। फिर why does southern hemisphere experience winter and summer solstice and different time than that of northern hemisphere. ऐसा क्यों होता है कि जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में समर होती है तो हेमिस्फीयर का मतलब होता है अर्थ का आधा भाग। यदि हम अर्थ को बीच से देखें तो इसके दो हेमिस्फीयर हो गए, दो अर्ध गोले बन गए। तो ऊपर वाला पार्ट माना जाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और नीचे वाले पार्ट को साउथ में सदर्न हेमिस्फीयर माना जाता है ग्लोब के हिसाब से। और एक पार्ट जब सन की तरफ झुका रहेगा तो वहाँ ज़्यादा गर्मी पड़ेगी, तो दूसरा पार्ट सन से दूर हो जाएगा, वहाँ पर ठंडी होगी। तो इसीलिए ऐसा होता है। तो यही लिखा है, this happens because of the angle between earth axis and and its orbit. On 21 June the sunlight falls directly directly sunlight fall होता है on the Tropic of Cancer, hence it is summer solstice in northern hemisphere. And on 22 December the sunlight falls directly on Tropic of Capricorn, hence it is summer solstice in southern hemisphere.
तो जब भी सन की रेज डायरेक्टली पड़ेंगी तो वहाँ पर समर होगा, इसलिए एक बार नॉर्दर्न पार्ट सामने आता है, एक बार सदर्न पार्ट सामने आता है, इसलिए ऐसा होता है। वाई डू पोल्स एक्सपीरियंस, मतलब जो साउथ पोल और नॉर्थ पोल है वहाँ पर सिक्स मंथ का डे होता है और सिक्स मंथ की रात होती है, ऐसा क्यों होता है? तो जो पोल हैं वो एक्सपीरियंस करते हैं सिक्स मंथ का डे और सिक्स मंथ की नाइट, क्योंकि वो भी अर्थ की टिल्ट की वजह से, टिल्ट माने होता है झुकाव। जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर सन के तरफ होता है तो नॉर्थ पोल जो होता है वो सन की तरफ झुक जाता है, तो वहाँ पर सिक्स मंथ का डे हो जाता है। और इसके अपोजिट जो होती है वो सदर्न हेमिस्फीयर में होता है, वहाँ पर जो होता है रात हो जाती है। फिर आपकी बुक में टिक द करेक्ट आंसर है कि movement of earth around the sun क्या कहा जाता है, उसको रेवोल्यूशन कहा जाता है। डायरेक्ट रेज ऑफ सन जो होती है इक्वेटर में कब गिरती है, वो 21 मार्च को गिरती है। क्रिसमस समर में कहाँ मनाया जाता है, तो ऑस्ट्रेलिया में मनाया जाता है, क्योंकि क्रिसमस 25 दिसंबर को होता है। उस समय हमारे यहाँ तो क्या होता है, ठंडी होती है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया जो होता है वो वहाँ पर गर्मी होती है। तो क्यों होती है ये? अर्थ के झुकाव की वजह से होती है। साइकिल ऑफ सीज़न क्यों होते हैं, वो रेवोल्यूशन की वजह से होते हैं। जैसा भी हमने आपको बताया कि धरती सूर्य का चक्कर लगाती है, इसको रेवोल्यूशन कहते हैं, और वो अपने अक्ष, अपने एक्सेस पे दो बार इंक्लिनेशन करती है, एक बार नॉर्थ की तरफ, एक बार साउथ की तरफ। फिल इन द ब्लैंक्स आपको करना है, लीप ईयर में कितने डेज होते हैं, तो हम लिखेंगे 366 डेज। डेली मोशन अर्थ का क्या कहलाता है, वो रोटेशन कहलाता है। अर्थ जो होती है सन के आजू बाजू कैसे पाथ पे चलती है, तो एलिप्टिकल ऑर्बिट पे चलती है। सन रेज जो होती हैं वो 21 जून को कहाँ गिरती हैं, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे गिरती हैं। और विंटर में जो होते हैं डेज क्या होते हैं, शॉर्टर होते हैं। तो ये सारे आंसर्स जो है आप अपनी कॉपी में।